योगी आदित्यनाथ का उत्तर प्रदेश के सीएम का बहुत बड़ा बयान, राहुल की मंशा देश में विभाजनकारी बीज बोने की है। योगी आदित्यनाथ ने बड़ा बयान दिया है, भारत विरोधी रेत नेता बनने की तरफ अग्रसर है राहुल गांधी, अलगाववादी ग्रुप के नेता की तरह बिहेव कर रहे हैं राहुल गांधी। राहुल गांधी का लक्ष्य राष्ट्र विरोध है। यह बड़ा बयान, इसकी विभाजनकारी मंशा इस देश में सफल नहीं होगी। मैं दुष्यंत नागर का रुख करता हूं। योगी आदित्यनाथ सूबे के मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश के, उनका राहुल गांधी पर हमला है और राहुल गांधी विदेश जाकर भारत विरोधी ताकतों के साथ मुलाकात करके क्या हासिल करना चाह रहे हैं देश?
नहीं देखिए, हमारे साथी ने बड़ी चिंता व्यक्त की, पाकिस्तान के डोजियर में नाम आ गया जी, फलाना हो गया जी, ढिमकाना हो गया, नेता प्रतिपक्ष चले गए, कोई नहीं गया। अरे भाई साहब, जो कारगिल का दोषी था नवाज शरीफ, उसके घर चले गए मोदी जी बिना किसी तय प्रोग्राम के, नाम ही डोजियर में गया। हमारे प्रधानमंत्री तो स्वयं चले गए। देश में भाजपा के नेताओं से मीडिया पूछ रही थी, कोई पूर्व का तय कार्यक्रम नहीं था, कोई प्रोटोकॉल, सब कुछ धज्जियां उड़ा दी। मोदी जी ने कहा हवाई जहाज उतारिए, नीचे उतर गए और वहां उनके घर चले गए। कोई शादी का प्रोग्राम था, उनके ऊपर कोई सवाल नहीं है। आप थोड़ी सही सुनता दिखाइए, थोड़ी ईमानदारी दिखाइए। congress पार्टी ने नेता प्रतिपक्ष अटल बिहारी वाजपेयी को सदैव सम्मान दिया, विदेशों में भेजा। आप विदेश में आपके नेता गए हैं, नेता प्रतिपक्ष देश के हैं, मेरे हैं, आपके हैं, हमने भेजा, अटल ने भेजा, हमने भेजा, congress पार्टी ने भेजा, श्री नरसिम्हा राव जी ने भेजा।
तो अटल जी को आपने भेजा, congress ने, जी जी congress पार्टी नहीं नहीं मैं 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 एक से एक से नहीं इंटरप्ट नहीं कर रहा, मेरा प्रश्न है, एक सेकंड एक सेकंड, मेरा प्रश्न है आज देखिए जी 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 मैं सवाल मैं मैं नहीं नहीं मैं बिल्कुल आपको बोलने दे रहा हूं, प्रश्न है मेरा, उम्मीद है आप उत्तर देंगे इसका।
सुनिए, इंटरप्ट मत करिए भाई साहब। देखिए, आप अच्छे मित्र हैं मेरे, मैं आपके एक बार कहने पे आया हूं, बोलने दीजिए जी।
आप बताइए, अटल जी वहां गए, अटल जी ने बोला भारत में लोकतंत्र समाप्त हो रहा है? अटल जी ने क्या ये बात बोली? अटल जी ने अट, अटल जी ने बोला कि सरदारों को यहां पगड़ी नहीं डाल, अटल जी ने क्या बोला कि सरदारों को पगड़ी, सरदारों सरदार पगड़ी नहीं डाल सकते, कड़ा नहीं डाल सकते, गुरुद्वारे नहीं जा सकते।
अरे अटल जी को बोलने दिया जाता था। अटल जी बीमार होते थे, अटल जी का इलाज केंद्र के प्रधानमंत्री राजीव गांधी कराते थे। अटल जी के समय सरकार कैसी थी? ऐसी थी जो विपक्ष का नेता जाए तो उसकी यहां धज्जियां उड़ा दे, पूरा इकोसिस्टम लग जाए उनके पीछे, उनका मान हनन करने के लिए।
अच्छा, राहुल जी के पीछे कौन सा इकोसिस्टम है?
आपको जानकारी होगी।
मैं कहा राहुल जी के पीछे कौन सा इकोसिस्टम है?
अरे राहुल जी के पीछे पूरा, अरे आप सबसे बड़े हैं, उनके अगुवा तो आप ही मुझे लग रहे हैं, आप ही बॉस है पूरे इकोसिस्टम के। जिस तरीके से नेता प्रतिपक्ष का मान हनन करने का प्रयास किया जा रहा है, अब से पहले कभी हुआ नहीं है।
Okay okay okay, let Sudhanshu Trivedi, let BJP MP respond to this. Dushyant Nagar made his point. Okay, मैं आपके पास आता हूं। ये मान हनन हो रहा है राहुल गांधी जी का। राहुल गांधी एलओपी है भाई, उनका मान सम्मान होना चाहिए। आप मान हनन कर रहे हैं और राहुल जी का कंपैरिजन अटल बिहारी वाजपेयी से हो रहा है।
देखिए, मैं कहना चाहता हूं, अटल बिहारी वाजपेयी जी ने जिनेवा में किस मुद्दे पे गए थे, दुष्यंत जी को ना ध्यान हो तो मैं याद दिला दूं, कश्मीर के मुद्दे
ना मुझे नहीं है भाई साहब जान,
ए,
पे गए, जिस पे
ज्ञान
एक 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 करके,
हमारा congress से घनघोर
आप ही को है सब कुछ।
एक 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 करके 50 सेकंड उनके, फिर आपके दुष्यंत जी।
मतभेद है। अरे मैं बता रहा हूं मेरे भाई, बात सुनिए, काहे आप, अरे एकदम से आप क्यों इतना उत्तेजित हो गए महोदय? मैं याद दिला रहा हूं, कश्मीर के मुद्दे पे आज से नहीं 1950 से हमारा भयंकर मतभेद है congress साथ, हमारे जन्म के साथ ही। और याद करिए, उन्होंने भारत का पक्ष ही नहीं लिया था, नरसिम्हा राव सरकार को सारा श्रेय दिया था और लौट के आके घर में अपना मतभेद व्यक्त किया था, बाहर उन्होंने पूरा समर्थन किया। और मोदी जी का याद करिए, जब मोदी जी सीएम थे और नवाज शरीफ ने डॉक्टर मनमोहन सिंह के लिए आपत्तिजनक अभद्र टिप्पणियां की थी और देहाती औरत जैसा शब्द कहा था, तो मोदी जी ने गरज कर कहा था बतौर मुख्यमंत्री कि
यस यस
सब कमी पूरी कर दी अब उन्होंने
125 करोड़ देशवासियों के प्रधानमंत्री हैं मनमोहन सिंह, कौन दूसरे देश का प्रधानमंत्री हमारे बारे, हमारे पीएम के बारे में ऐसा बोल सकता है? साहब, इसीलिए तो मैं कह रहा हूं, विपक्ष में कैसे आचरण किया जाता है ये भाजपा से सीखिए। सत्ता में रहते रहते इतनी आदत हो गई है कि सत्ता के बाहर छटपटाहट हो रही है, उस छटपटाहट में इस प्रकार की परिस्थितियां हो रही हैं।
जी। सर, सत्ता में कैसा आचरण किया जाता है वो congress से सीखिए।
जी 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 सुधांशु,
इसीलिए
congress के किसी
दुष्यंत नागर, दुष्यंत नागर
मैं सिर्फ एक लाइन कहना चाहता हूं,
प्रधानमंत्री ने,
मेक your point.
एक लाइन, एक लाइन, एक लाइन, एक लाइन, एक लाइन,
congress के किसी नेता ने, भारतीय जनता पार्टी जब विपक्ष में थी, विदेश में जाके कभी मजाक नहीं उड़ाया। आपके आपके प्रधानमंत्री क्या करते? विदेश में जाके congress पार्टी का, और 70 वर्ष में जिन लोगों ने अपनी कुर्बानी दी भारत के निर्माण में, जो नींव की ईंट बन के समाहित हो गए, जिन्होंने समाधि अपनी दे दी, उनका मजाक उड़ाते हैं। अभी कल परसों क्या कह रहे थे, आपको याद होगा कहां की यात्रा पे गए थे। लेकिन चाइना का अगर भारत के विदेश मंत्री तारीफ करते हैं कि चाइना बहुत बड़ी इकोनॉमी है तो कोई बात नहीं है। चाइना का परसों भी जर्मनी में विदेश मंत्री महोदय ने तारीफ की है तो कोई बात नहीं है। लेकिन अगर चाइना के रोजगार के साथ में भारत के नेता प्रतिपक्ष ने कंपेयर कर दिया तो आग लग जाती है भाई, पूरा इकोसिस्टम बिलबिला जाता है।
लेकिन नहीं पर है नहीं ना, फैक्ट गलत बोला rahul gandhi ने, फैक्ट गलत बोला। चाइना में नहीं, नहीं इकोसिस्टम नहीं, rahul gandhi ने फैक्ट ही तथ्य ही गलत बोला।
क्या बात करो, कौन सा फैक्ट, क्या गलत कहा?
मैं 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 बताता हूं, चाइना चाइना में चाइना में युवाओं की जो बेरोजगार दर है, एक सेकेंड एक सेकेंड, देखिए
विदेश मंत्री ने कैसे कहा? मैं पूछना चाहता हूं, जयशंकर जी ने परसों जर्मनी में
मैं एक मिनट, एक
दुष्यंत नागर,
चाइनीज अर्थव्यवस्था की
मिनट, अमीश अमीश
मेरे मेरे कार्यक्रम में मेरे कार्यक्रम में तू तू मैं मैं तो होती नहीं है।
तारीफ की है। सर मैं तू-तू मैं मैं नहीं करता, मैं सवाल कर रहा हूं, भारत के विदेश मंत्री ने परसों Germany में क्या कहा?
मैं मैं एक सेकेंड, अब आपको सुनना पड़ेगा। अब Dushyant Nagar, hold on, mister Nagar, mister Nagar, audios down करवाने पड़ेंगे मुझे। आपने बोला कि क्या सत्य, मैं बिल्कुल एक सेकेंड एक सेकेंड, आपने बोला आपने बोला चाइना के बारे में क्या गलत तथ्य बोला rahul gandhi ने।
सर आप सुनाइए ना, जर्मनी में विदेश मंत्री का बयान सुनाइए। हां, क्या बोला आप बताइए ना, विदेश मंत्री जी ने क्या कहा?
चाइना में बेरोजगारी, एक सेकेंड सुनना पड़ेगा सर, सुनना पड़ेगा। चाइना में बेरोजगारी दर जो युवाओं की है वो 17% है, जो रिकॉर्ड स्तर पर है आज की डेट के अंदर। और आप बात वो जुलाई की मैं आंकड़ा बात बता रहा हूं, और आप आप कह रहे हैं कि चाइना में बेरोजगारी नहीं है।
भारत में कितनी है भाई साहब? भाई साहब भारत में कितनी है? जून में कितना है? जून में भारत में बेरोजगारी दर कितना है भाई साहब?
चाइना में बैंक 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 किस तरह से डिमोलिश हो रहे हैं ये हम सबको पता है।
9.8 है।
आप कह रहे हैं भारत का कंपैरिजन चाइना के साथ हो रहा है।
आपको पता है हिंदुस्तान में कर्जा किस तरह से माफ किया जा रहा है, उद्योगपतियों का कर्जा कैसे माफ होता है Bharat में, यह जानकारी नहीं है।
Okay Sudhanshu Trivedi, audio down, audio down, let BJP MP come in, let Sunil Yadav come in, then Acharya Pramod Krishnam
देखिए Amish ji,
आज मैं कह रहा हूं कच्चे तेल का दाम साठ
come in. Okay
जी।
बैरल साठ डॉलर प्रति बैरल घट गया, लेकिन उपभोक्ता को उसका
एक सेकेंड, अच्छा ठीक है,
देखिए
फ़ायदा नहीं मिल
अरे ए, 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 ए,
अमीश जी, मुझे लगता है
रहा है।
एक सेकेंड, आप ओके,
दुष्यंत जी आज डिबेट को डीरेल करने ही आए हैं। मेरा आपसे अनुरोध है डिबेट को सही होने के लिए जब ये लोग दूसरा
सर मेरा एक प्रश्न
एक
कोई व्यक्ति बोले मेरा
ले लीजिए,
सेकेंड, मेरे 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 मेरा निवेदन है, मेरा निवेदन है, इत्मीनान से
फीडर डाउन कर दीजिए, और जब हम बोले तो उनका फीडर डाउन कर दीजिए, क्योंकि ये सिर्फ इस ढंग से चिल्लाकर डिबेट को डीरेल नहीं करना चाहिए। मैं फैक्ट बोलता हूं, दुष्यंत जी कान खोल के सुनिए। चाइना में अनएम्प्लॉयमेंट रेट जनवरी 2023 से अगस्त 2023 तक बढ़ते बढ़ते 21% हो गई। उसके बाद अगस्त 2023 से जनवरी 2024 तक छह महीने के लिए चाइना ने अनएम्प्लॉयमेंट का डाटा देना बंद कर दिया।
विदेश मंत्री को हटाइए ना, विदेश मंत्री तारीफ़ कैसे करते
आप अगस्त
ए, ए, अपनी
हैं?
2023 से जनवरी 2024 के बीच का अनएम्प्लॉयमेंट का डाटा नहीं दिखा सकते।
टर्न, अपनी टर्न पे, अपनी टर्न पे मेरा निवेदन है
सर ये आप हमारी आवाज़ दबा रहे हैं।
फिर जनवरी 2024 में उन्होंने नए तरीके से उसका एक नया पैरामीटर बनाकर दिखाना शुरू किया और अब जुलाई 2024 में 17% हो गया है, जो चाइना में ऑल टाइम हाई है। इनको ध्यान नहीं आ रहा है। चाइना की अर्थव्यवस्था की स्थिति यह है कि वहां सबसे बड़ी रियल एस्टेट की कंपनी एवरग्रांड डिफॉल्ट हो चुकी है। चाइना में एक दर्जन जो रियल एस्टेट कंपनियां हैं वो डिफॉल्ट हो चुकी हैं। चाइना डब्ल्यूटीओ में गया है, चूंकि उसकी जो इलेक्ट्रिक कार्स हैं उनके प्रोडक्शन पे असर पड़ रहा है, क्योंकि यूरोपियन यूनियन ने ड्यूटी बढ़ा दी है, वो कह रहा है इसकी वजह से हमारे बेरोजगारी बढ़ रही है।
जी।
और एक लाइन में एक फैक्ट मैं और कहना चाहता हूं जो मुझे लगता है Dushyant जी भी और विवेक जी भी कान खोल के सुने, बस पंद्रह सेकेंड।
जी सुधांशु, पंद्रह सेकंड सुधांशु Trivedi, then then Sunil Yadav.
ये कहते हैं चाइना से भारत की तुलना नहीं हो सकती। बिल्कुल, दोनों सज्जन कान खोल के सुनिए। ये ली फोंग शू का नाम सुना है?
कान खोल के सुनिए और अपने विदेश मंत्री को सुनाइए और इस विदेश मंत्री को हटाइए।
ये चाइना के डिफेंस मिनिस्टर थे, गायब हो गए थे। ये क्विंग गांग का नाम सुना है? ये चाइना के एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर थे, ये गायब हो गए थे।
विदेश मंत्री किस तरह से कैसे चाइना की तारीफ़ करते हैं?
मिस्टर ली हिवा शाऊ का नाम सुना है? अरे भाई चिल्लाइए नहीं, क्या बदतमीजी है ये, क्या बदतमीजी है, बीच में बोलने लगते हैं, आके बैठ गए।
आप क्या बदतमीजी आप कर रहे हैं बदतमीजी। अरे अपने विदेश मंत्री को समझाइए ना, आपके विदेश मंत्री चाइना की तारीफ़ कैसे करते हैं?
फैक्ट अनकंफर्टेबल आता है तो चिल्लाने के अलावा कोई विकल्प नहीं है दुष्यंत नागर।
भारत का प्रतिनिधित्व विदेशों में जाके करते हैं, उस वक्त जाके करते हैं।
अरे भाई फैक्ट अनकंफर्टेबल आएगा तो चिल्लाने के अलावा कोई विकल्प नहीं है।
परसों राजदूतों का सम्मेलन था चाहिए जर्मनी में, वहाँ क्या क्या बोला है उन्होंने, चाइना की शान में कसीदे पड़े हैं।
सारे दर्शक देख रहे हैं। मैं फिर बोल रहा हूं, ली हुआंग शाओ जो कि रॉकेट।
आप यहाँ।